हेलो प्यारे दोस्तों, तो आज देख सकते हैं आपकी माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश ने समय सारणी जारी कर दी है यूपी बोर्ड के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इधर वाला पार्ट जो है वो हाई स्कूल के लिए है और इधर वाला पार्ट जो है वो इंटरमीडिएट के लिए है। तो आप यहाँ पे देख देखेंगे कि पहला पेपर 24 अप्रैल 2021 को है हिंदी का। हाई स्कूल के लिए पहला पेपर 24 अप्रैल को हिंदी का है और उसी दिन इंटर की भी हिंदी जो है वो शाम दो बजे से पाँच बजे तक आपको होगी। इसके बाद दोस्तों फिर आपका जो मेन मेन सब्जेक्ट है उस पर ही चर्चा मैं कर रहा हूँ। इसके बाद आप देखेंगे छब्बीस अप्रैल का आपका कोई पेपर नहीं है। सत्ताईस का भी लड़कियों के लिए गृह विज्ञान का पेपर सत्ताईस तारीख को होगा, मंगलवार को। लड़की तो लड़कियों के लिए ये गृह विज्ञान केवल बालिकाओं के लिए है। तो यहाँ पे फिर आगे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अट्ठाईस को भी वैसे कोई आपका पेपर नहीं है, कंप्यूटर का है। और चित्रकला जो इम्पोर्टेंट रूप से लिए हैं अट्ठाईस अप्रैल को, जो बच्चे आर्ट लिए हैं, चित्रकला लिए हैं, उनका अट्ठाईस अप्रैल को, मतलब चौबीस को आपका पेपर है। फिर इसके बाद अट्ठाईस को कला है। फिर उनतीस को ये गैर हिंदी भाषी जो लोग हैं उनके लिए है, गुजराती, उर्दू, पंजाबी वगैरह। और उस दिन जो है इंटरमीडिएट का भी कोई साइंस का सब्जेक्ट नहीं है, आर्ट्स के हैं जो है आपके चित्रकला, प्रावैधिक कला, अर्थशास्त्र वगैरह। हाँ, फिर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको अंग्रेज़ी है जो है आपकी तीस तारीख को। तो मतलब पहला आपका चौबीस तारीख, फिर अट्ठाईस तारीख और फिर अब ये तीस तारीख। तो चौबीस को आपका जो है वो हिंदी है, अट्ठाईस को आपका जो है कला और आपका तीस को है इंग्लिश। तो ये तीन पेपर हो गए आपके, ठीक है। अब आगे बढ़िए, पहले हाई स्कूल की बात करते हैं। फिर आपका एक मई को कुछ नहीं है, तीन मई को फिर है। फिर आपका दोस्तों यहाँ पे कितने को है, तीन मई को, मतलब चौबीस, अट्ठाईस, तीस और फिर ये आपका आ गया तीन मई। तीन मई को आपका सामाजिक विज्ञान। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से आपको गैप भी मिल रहा है। सामाजिक विज्ञान है सोमवार को तीन मई को हाई स्कूल का। फिर हाई स्कूल का पेपर विज्ञान का है बुधवार पाँच मई को। तो यहाँ पे आपको काफ़ी कम गैप मिल रहा है, तीन के बाद चार गैप है, पाँच को फिर आपका पेपर आ जाएगा विज्ञान का है, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट पेपर आपका है। फिर इसके बाद आपका आठ मई को, आठ मई को आपका संस्कृत का है, ठीक है दोस्तों। और लास्ट में आपका दस मई को, दस मई को आपका सोमवार दो दस मई को गणित का पेपर है। तो इनफैक्ट जो बच्चे संस्कृत नहीं लिए होंगे उनको पाँच तारीख के बाद सीधे दस तारीख को यहाँ पे पेपर देखने के लिए मिलेगा। जो बच्चे संस्कृत लिए होंगे उनके लिए एक ही दिन का गैप है, और जो बच्चे संस्कृत नहीं लिए हैं वो डायरेक्ट यहाँ से पाँच तारीख जो विज्ञान का पेपर है उसको देने के बाद आपको सीधा वो दस मई को पेपर होगा। तो इन शॉर्ट सब कुछ बताया जाए तो आपका पेपर हाई स्कूल के लिए चौबीस, चौबीस अप्रैल को, आपका फिर अट्ठाईस को, फिर आपका तीस को, फिर आपका दोस्तों तीन को, फिर पाँच को, फिर आठ को और फिर दस को। चौबीस अप्रैल, ये अप्रैल अप्रैल है और ये आपका मई और मई। जो दोस्त हमारे संस्कृत नहीं लिए होंगे उनका चौबीस तारीख को हिंदी, अट्ठाईस को कला, तीस को दोस्तों यहाँ पे आपको जो है इंग्लिश, तीन तारीख को आपको जो है आपको मिलेगा यहाँ पे आपको जो है आपको विज्ञान और सीधे सीधे आपको जो है फिर दस तारीख को मैथ मिलेगा। तो ये था आपका दोस्तों हाई स्कूल का। इंटर का भी इस तरीके से है दोस्तों, हिंदी है चौबीस तारीख को और फिर आपका चौबीस के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो कृषि विज्ञान नहीं, ये तो नहीं है आपका, रसायन विज्ञान आपका है चार तारीख को, मतलब चौबीस के बाद सीधा चार को आपका पेपर है, चौबीस के फिर चार को। फिर इसके बाद आपका दोस्तों मानव विज्ञान ह्यूमन, फिर जीव विज्ञान आपको है छः तारीख को, मतलब चौबीस चार फिर छः, तीन पेपर हो गए मुख्य रूप से आपके। और फिर भौतिक विज्ञान है आपका आठ तारीख को, भौतिक विज्ञान आपका आठ तारीख को है दोस्तों। और इसके बाद, इसके बाद एक पेपर बच रहा है आपकी इंग्लिश का, कहाँ पर है इंग्लिश, इंग्लिश इंग्लिश ये रहा अंग्रेजी आपका एक मई को, एक मई को। तो इसका मतलब है दोस्तों आपका ये देखिए चौबीस को है, चौबीस को है हिंदी, फिर आपको एक तारीख को सीधा आपको एक तारीख को अंग्रेजी, इंटर की मैं बात कर रहा हूँ। फिर एक तारीख के बाद फिर आपका चार तारीख को, फिर चार तारीख के बाद आपका दोस्तों यहाँ पे छः तारीख को, फिर आठ तारीख को, और ये आपका, और फिर आपका जो है ये ख़त्म हो जाएगा। तो इंटर के लिए दोस्तों चौबीस, एक, फिर चार तारीख को है, फिर छः, फिर आठ, ये पांच पेपर आपके हैं। आठ तारीख को आपका लास्ट पेपर यहाँ से देखने के लिए मिलेगा, जो कि आपका भौतिक विज्ञान है। तो ये दोस्तों सब मिला जुला सार था। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा यहाँ से, मैं आपको इसका प्रोवाइड करा दूँगा डिस्क्रिप्शन में लिंक भी, इसको डाउनलोड कर लीजिए।